तो गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नई वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में B H I C B H I C one thirty four Bharat का इतिहास 1707 से लेकर के 1950 में आपका जो चैप्टर नंबर सेवन है, या आप कह सकते हैं यूनिट नंबर सेवन क्या, औपनिवेशिक अर्थव्यवस्था, औपनिवेशिक जो अर्थव्यवस्था है उसमें हम व्यापार और उद्योगों के बारे में चर्चा करेंगे। यानी जब यहाँ पर अंग्रेज़ों का शासन था, जब यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो जाती है, ब्रिटेन का शासन हो जाता है, तो औपनिवेशिक उस अर्थव्यवस्था में व्यापार और उद्योग किस प्रकार था, भारतीय व्यापार और उद्योगों की हालत कैसे रही, इसको हम देखेंगे। इसमें जो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, हम सभी क्वेश्चनों के बारे में चर्चा करेंगे जो कि आपकी आने वाली जो आने वाली जो आपके एग्जाम है उनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे, क्योंकि आपके एग्जाम के लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन-कौन से क्वेश्चन। तो इसमें सबसे पहले हम जिस क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे क्या रहेगा, ईस्ट इंडिया कंपनी का ढांचा नहीं बल्कि हम इसका देखेंगे। एक क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार क्या, 7.3 ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार, 7.4 एकाधिकार बनाम मुक्त व्यापार क्या था, एकाधिकार बनाम मुक्त व्यापार क्या है। और नेक्स्ट हम देखेंगे वाणिज्यिक व्यवसाय और राजनीतिक शक्ति क्या थी, वाणिज्यिक व्यवसाय और राजनीतिक शक्ति क्या थी, ये भी कई बार पूछा गया है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे 7.8 अनौद्योगिकरण और देसी उद्योगों पर क्या इसका प्रभाव रहा, ये कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है कि अनौद्योगिकरण क्या है, इसको बताइए। इन जितने भी इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसमें भी देखेंगे seven point seven, seven point seven को भी हम देख लेंगे क्या रहेगा इसमें थोड़ा सा औद्योगिक पूंजीवाद का उदय और कंपनी की वाणिज्यिक नीतियाँ कैसी थी। तो इसमें जितने भी पॉइंट हैं इन सभी पॉइंटों पर क्या करेंगे हम इस वीडियो पर चर्चा करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, एक लाइक कर देना, कमेंट कर देना। तो चलिए दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे यहाँ पर जो आपका रहेगा, मैंने आपको बताया था 7.4 देखिए क्या है, 7.4 क्या है, एकाधिकार बनाम मुक्त व्यापार क्या था, या हम कह सकते हैं व्यापार में एकाधिकार से आप क्या समझते हैं। ठीक है, इससे पहले हम देख लेंगे यहाँ पर 7.3 को मैं आपको बता देता हूँ, ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। ठीक है, क्वेश्चन 7.3 देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार। ठीक है, क्वेश्चन क्या आता है मैं बोलता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। एकाधिकार से आप क्या समझते हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी को एकाधिकार क्यों प्रदान किया गया था, ये क्वेश्चन हैगा। देखो, इंग्लैंड की सरकार के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को एकाधिकार प्रदान किया गया था, यानी इंग्लैंड की जो सरकार थी, यानी ब्रिटेन की जो सरकार थी, उसने ईस्ट, ईस्ट इंडिया कंपनी को एकाधिकार प्रदान किया था और यही, यही ही उसकी दूसरी संरचनात्मक विशेषता थी, यही ईस्ट इंडिया कंपनी की खासियत भी थी। सामान्यतः एकाधिकार से तात्पर्य यह है कि भारत या हिंद महासागर के अन्य देशों में इसे आगे पूरब की ओर चीन के साथ होने वाले व्यापार का पूर्ण रूप से नियंत्रण को कायम करना, यानी कह सकते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी को व्यापार में और पूरब की साइड में, यानी कह सकते हैं कि जो आपका हम, हमारा जो इलाका है क्या बोलते हैं, सब कॉन्टिनेंट, यानी भारतीय उपमहाद्वीप में ब्रिटेन की तरफ से मात्र और मात्र ईस्ट इंडिया कंपनी इस इलाके में व्यापार करता था, बाकी और कोई कंपनी नहीं करती। यानी ब्रिटेन से, ब्रिटेन से भारत में, चीन में, इन इलाकों में अगर आप देखेंगे क्या था, ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उसको क्या कर दिया था, यानी ब्रिटेन से मात्र और मात्र कौन, ईस्ट इंडिया कंपनी ही क्या करती थी, भारत और भारत के आसपास के क्षेत्रों में व्यापार करती। इसी को बोलते हैं एकाधिकार, यानी पूरी तरीके से जो सारा राइट था वो ईस्ट इंडिया कंपनी को दिया था कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने, कंपनी ही भारत में, चीन में और भारत और चीन के आसपास के जो इलाके हैं, पूरब के देश कह सकते हैं, और पूरब की ओर चीन के साथ होने वाला जो व्यापार होगा, ईस्ट इंडिया कंपनी का पूर्ण नियंत्रण कायम हो गया था। इसके फलस्वरूप उपरोक्त बताए गए देशों के साथ केवल ईस्ट इंडिया कंपनी किसी अन्य व्यक्ति या व्यावसायिक फर्म की तुलना में वैधानिक रूप से व्यापार की स्वीकृति प्रदान, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत और आसपास के इलाकों में पूरी तरीके से आज़ादी दी गई थी। यानी ब्रिटेन की तरफ से इन इलाकों में मात्र मात्र और मात्र एक कंपनी थी, ईस्ट इंडिया कंपनी, वही व्यापार करती थी। इसी को हम बोलते हैं क्या, एकाधिकार बोला जाता है। यह कंपनी का वैध अधिकार था कि जिसको महारानी एलिजाबेथ के द्वारा प्रथम बार प्रदान किया गया था। यानी ये अधिकार जो ईस्ट इंडिया कंपनी को मिला था, ब्रिटेन की जो महारानी थी एलिजाबेथ, उनके द्वारा इस अधिकार को प्रदान किया गया था। और बाद में अन्य राजाओं द्वारा इसे संशोधन के साथ इसकी यानी अन्य जितने राजा थे उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी को भी इसी प्रकार के राइट दिए, इसमें थोड़ा बहुत संशोधन करके। सत्रहवीं एवं अठारहवीं शताब्दी में सम्राटों या सरकारों ने ईस्ट इंडिया कंपनी को इस अधिकार के लिए को इसलिए प्रदान किए क्योंकि वाणिज्यिकवादियों के विचारों के प्रभाव से अंतर्गत सामान्यतः यह विश्वास किया जाता था कि विदेशी व्यापार से धन देश के अंदर लाने के लिए राज्य को बाह्य व्यापार को प्रोत्साहन करने, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी को इस प्रकार के राइट इसलिए दिए गए थे क्योंकि ब्रिटेन चाहता था कि ब्रिटेन में जो राजस्व बढ़े वह बाहर की विदेशी आय, यानी जब ब्रिटेन में बाहर से इनकम होगी तभी तो ब्रिटेन की आय बढ़ेगी। यानी जो ब्रिटेन है अगर वह अपनी आय में वृद्धि करना चाहता है, यानी अपने पैसों को बढ़ाना चाहता है, जब तक वह विदेश में जाकर के व्यापार नहीं करेगा, जब तक उस, उसके देश में विदेशी धन नहीं आएगा, तब तक ब्रिटेन में जो पैसा होगा, जो पूंजी होगी बढ़े। इसलिए क्या किया जाता था, ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या किया था, एकाधिकार प्रदान कर दिया था ताकि ईस्ट इंडिया कंपनी जा करके दूसरे देशों के साथ व्यापार करे और कह सकते हैं कि ब्रिटेन में विदेशी धन यानी बाहर जो व्यापार है उसको बढ़ावा मिले। इससे दूरस्थ देशों के साथ व्यापार में जोखिम होने का एकाधिकार लाभ भी सुनिश्चित किया गया था। यानी इसमें साथ जो जोखिम था, यानी व्यापार का जो सारा लाभ था वह ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए सुनिश्चित किया गया था। इस प्रकार के तरह के निवेशों को प्रोत्साहित किया गया, यानी इस प्रकार से ईस्ट इंडिया कंपनी को बहुत ज़्यादा ब्रिटेन में कह सकते हो कि प्रोत्साहित किया गया।
दूसरे भारतीय व्यापार में अपेक्षाकृत धनी सौदागर ब्रिटिश राजा के दरबार एवं सरकार के काफ़ी प्रभावशाली थे। दूसरे जो व्यापार थे, कह सकते हैं दूसरे जो व्यापार के क्षेत्र के लोग थे वह ज़्यादा धनी सौदागर थे और ब्रिटिश राजा के दरबार के सरकार में कह सकते हैं काफ़ी प्रभावशाली थे। यानी ईस्ट इंडिया कंपनी के जो लोग थे वह ब्रिटेन के जो महारानी थी उनके जो दरबार के लोग थे उसमें काफ़ी प्रभावशाली थे और पूरी तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी को यहाँ पर क्या दिया गया था, एकाधिकार मिल गया था। इन सब के परिणाम स्वरूप ईस्ट इंडिया कंपनी को इंग्लैंड की सरकार ने व्यापार का एकाधिकार, यानी इसके साथ भी क्या कर दिया, इंग्लैंड की जो सरकार थी उसने भी ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या दिया था, एकाधिकार प्रदान कर दिया था। यह कंपनी को एक चार्टर के द्वारा दी, यानी कंपनी को, कंपनी को जो एकाधिकार प्रदान किया गया था एक कानून बना करके उसको एकाधिकार दिया गया। दूसरे शब्दों में, दूसरे शब्दों में एकाधिकार के अधिकार को एक लिखित अनुदान के द्वारा, यानी जो कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी को एकाधिकार मिला था इसको रिटर्न के रूप में उसको एकाधिकार दिया गया था और समय-समय पर सरकार द्वारा इसका नवीनीकरण, यानी इसको जैसे बोलते हैं ना कि कोई आपको पत्र मिल गया हो, यानी बार-बार उसका क्या अपडेट करवाते थे या उसकी टाइमिंग बढ़ाई जाती थी। जिस एक्ट के अंतर्गत कंपनी को यह अधिकार दिया गया था उसे अट्ठारहवीं शताब्दी और उन्नीसवीं शताब्दी में ब्रिटिश संसद द्वारा पारित करके चार्टर का नाम दिया। यानी चार्टर यानी जो ईस्ट इंडिया कंपनी को जो भारत में व्यापार करने के लिए एकाधिकार दिया कि कंपनी ही व्यापार करेगी, कोई और व्यापार नहीं करेगा, इसके लिए कंपनी को एक कानून बना था जिसे चार्टर के नाम से जाना जाता। फ्रांसीसी तथा डच ईस्ट इंडिया कंपनी को भी एकाधिकार प्राप्त थे और उनकी सरकारों द्वारा प्रदान, यानी फ्रांसीसी जो कंपनियां थी और जो डच कंपनियां थी उनको भी उनकी देश की सरकारों ने क्या दिया था, उनको चार्टर बना करके एकाधिकार प्रदान किया था। सरकार द्वारा अनुदानित एकाधिकार की घोषणा एक बात है, वास्तव में एकाधिकार अर्थात दूसरे को पूर्ण रूप से अलग कर देना, यानी ईस्ट एकाधिकार का मतलब होता है कि भारत में मात्र और मात्र ईस्ट इंडिया कंपनी ही व्यापार करेगी। कंपनी को क्या था, पूर्ण रूप से सारा राइट मिला होता, बाकी अन्य कोई यहाँ पर व्यापार नहीं करता। इसी को बोलते हैं एकाधिकार होना, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी ही क्या करती थी, भारत में व्यापार करती थी, ब्रिटेन की अन्य कोई व्यक्ति अन्य कोई कंपनी यहाँ भारत में व्यापार नहीं करती थी। इसको चार्टर के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को अधिकार दिया गया था, इसी को बोलते हैं एकाधिकार। ठीक है, यानी सिंगल राइट हो जाना है। ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या था, भारत में व्यापार करने का सिंगल राइट मिला हुआ था। अब हम देखेंगे दूसरा जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, एकाधिकार बनाम मुक्त व्यापार। ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। सेवन पॉइंट फोर क्या रहेगा, सेवन पॉइंट फोर क्या रहेगा, एकाधिकार बनाम मुक्त व्यापार। देखिए इसमें क्या रहेगा, निर्देशक मंडल court of director East India company के सर्वोच्च प्रबंधक को कहा जाता था। यानी निर्देशक मंडल किसे, यानी कोर्ट ऑफ डायरेक्टर का था, ईस्ट इंडिया कंपनी का सबसे बड़ा अधिकारी होता था, उसको कहा जाता था। उसको 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में 1813 तक कंपनी को एकाधिकार को प्रभावी बनाने के लिए अर्थात दूसरों को व्यापार में प्रवेश करने से रोकने के लिए कड़ा संघर्ष करना पड़ा। यानी कह सकते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी को एकाधिकार जो मिला हुआ था, एकाधिकार को बनाए रखने के लिए लगातार कड़ा संघर्ष करना पड़ता था। यानी ब्रिटेन, यानी ब्रिटेन की महारानी के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को जो एकाधिकार मिला हुआ था, इस एकाधिकार के राइट को बनाए रखना जो ईस्ट इंडिया कंपनी का डायरेक्टर था या उसका जो अधिकारी था, सर्वोच्च अधिकारी था, उसको इसके लिए कड़ा संघर्ष करना पड़ता था, क्योंकि अन्य लोग ब्रिटेन की महारानी पर, ब्रिटेन की संसद पर या क्या वो भी दबाव बनाते थे कि हमें भी भारत में व्यापार करना और भारत के आसपास चीन में व्यापार करने का अधिकार मिले। यानी ब्रिटेन की ईस्ट इंडिया कंपनी को ही क्यों अधिकार मिला है? ईस्ट इंडिया कंपनी को अपने अधिकार को सुरक्षित करने के लिए और बनाए रखने के लिए एक अधिकार को कड़ा संघर्ष करना पड़ रहा था, ठीक है, यानी कड़ा संघर्ष करना पड़ा। यदि कोई आसान कार्य नहीं था, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी को जो यहाँ पर एकाधिकार मिला हुआ है यह आसान कार्य नहीं था। एक अन्य बात यह है कि ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार के साथ साथ अपना व्यक्तिगत व्यवसायिक स्थापित कर सकते थे। यानी ईस्ट इंडिया कंपनी क्या कर सकते थे, उसके जो डायरेक्टर थे वो अपना व्यक्तिगत व्यवसाय भी स्थापित कर सकते थे, लेकिन उनको यह व्यवसायिक कंपनी के हितों के ऊपर नहीं होता था। यानी कह सकते हैं कि जो कंपनी के डायरेक्टर्स होते थे ईस्ट इंडिया कंपनी के, वह अपना हित नहीं देखते थे बल्कि कंपनी का हित देखते थे। और कह सकते हैं कि कंपनी, ईस्ट इंडिया कंपनी को एकाधिकार बनाए रखने के लिए कड़ा संघर्ष करना पड़ा, यह बहुत आसान कार्य नहीं था। एक अन्य तथ्य से यह भी है कि वहीं पर सदियों ऐसे सौदागर और साहसी लोग थे जो व्यापार के लिए भारत आते थे और अपनी स्वयं की व्यवसाय फर्म स्थापित करने में सफल हो जाते थे। यानी ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वही भारत में आई और कहते हैं कि यहाँ पर व्यवसाय करने में उसने सफलता प्राप्त की। इसको मुफ्त सौदागर या बिना अधिकार के व्यापार करने वाले व्यापारी अर्थात बिना अधिकार वाले प्रवेश के लिए अधिक अधिकृत व्यवसाय को कहा गया। कंपनी के एक एकाधिकार के रास्तों में इन दो प्रकार की गतिविधियों ने अवरोध। देखो क्या था कि ब्रिटेन की ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में अधिकार करने का राइट मिल गया, लेकिन क्या था कि ब्रिटेन में इसका बहुत ज़्यादा विरोध हो रहा था। ब्रिटेन की संसद पर बहुत ज़्यादा दबाव था कि ईस्ट इंडिया कंपनी को ही भारत में व्यापार करने का क्यों राइट मिला हुआ है, अन्य लोगों को भी अधिकार दिए जाए। इसको लेकर के बहुत ज़्यादा गतिरोध बना हुआ था, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी के सेवक या कर्मचारियों के व्यक्तिगत व्यवसाय के विषय में समस्या या कि भारत में स्थित सर्वोच्च अधिकारियों सहित कंपनी के कर्मचारियों के स्वयं के हितों को इस बात की आज्ञा प्रदान नहीं करते थे कि वह कंपनी के निर्देशक द्वारा व्यापारिक व्यक्तिगत व्यापार को रोकने के लिए दिए गए निर्देशों को कठोरता से लागू करें। यानी कह सकते हैं कि कंपनी को जो अधिकार दिए गए थे, वह कंपनी के जो अधिकारी थे वह ब्रिटेन से अगर कोई व्यक्ति जाता था तो अगर वह व्यापार करना चाहता तो उसे रोक भी नहीं सकते थे। अब कंपनी के कर्मचारियों को वेतन 19वीं शताब्दी में काफ़ी कम था, यानी कंपनी को जो कर्मचारी थे ईस्ट इंडिया कंपनी के, उनका जो वेतन था काफ़ी कम हो गया था तथा व्यक्तिगत व्यापार के लाभ से वेतन वृद्धि की परंपरा का व्यापक प्रचलन हो गया। यानी कह सकते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी शुरू में जब व्यापार करती थी, लेकिन क्या हुआ था कि उसके जो कर्मचारी थे उनको सैलरी बहुत कम मिलती थी। जो कंपनी के जो कर्मचारी थे उन्होंने व्यापार करना शुरू कर दिया, यानी जो लोग कंपनी में काम करते थे उन कम, कंपनी के कर्मचारियों ने व्यक्तिगत रूप से सभी ने अपना अपना व्यापार खोल लिया भारत में व्यापार करने के लिए।
इससे भी आश्चर्यजनक बात यह थी कि कंपनी के सेवक आदान अपने व्यक्तिगत व्यापार की वस्तुओं को कंपनी के नियमित की वस्तुओं के साथ रख देते थे, जिससे कि बंगाल में आंतरिक करों और उनको छूट मिल जाती थी। यानी कह सकते हो कि ईस्ट इंडिया कंपनी के जो कर्मचारी थे वो व्यापार तो करते थे, उन्होंने कंपनी के कर्मचारी भी थे और अपना अपना उन्होंने अलग से व्यापार उन्होंने बना लिया था। देखिए यहाँ पे क्या होता था कि जो कंपनी के कर्मचारी थे, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी को एक अधिकार था, ठीक है, लेकिन जो कंपनी के कर्मचारी थे उनकी सैलरी कम थी, ठीक है। सैलरी जब कम थी तो कंपनी के जो कर्मचारी थे ना, वो अपना खुद का उन्होंने व्यापार शुरू करना स्टार्ट कर दिया, अलग से करते थे। और सबसे बड़ी आश्चर्यजनक बात क्या है कि जो कंपनी थी, कंपनी को जब अधिकार कर, क्या करती थी, व्यापार करती थी, तो उन्हें जैसे बंगाल है, बिहार है, उड़ीसा है, यहाँ पर उनको कर में छूट मिलती थी। तो कंपनी के कर्मचारी ना, जो कंपनी का सामान जाता था जिस गाड़ी में, उसी में अपना भी सामान भेज देते ताकि उनको कर ना देना पड़े। इस प्रकार की चीज़ें वो कर रहे थे। इसको दस्तक कर मुक्त व्यापार के लिए लाइसेंस को दुरुस्त दुरुपयोग हो रहा था। यानी जो कंपनी को लाइसेंस मिला हुआ था वह कंपनी के कर्मचारी अपना खुद के लिए प्रयोग कर रहे थे। यह बंगाल के नवाब और अंग्रेजों के बीच विवाद का कारण बन गया था, मुख्य विषय रहा। वास्तव में 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में कंपनी के कर्मचारियों के व्यक्तिगत व्यापारिक हितों और कंपनी के अधिकारी व्यापारिक व्यवहारिक तौर पर एक दूसरे से अविभाज्य हो गए थे। यानी कंपनी के कर्मचारी और कंपनी में जो अपना खुद का व्यापार कर रहे थे, देखो भैया कंपनी का तो एक कर्मचारी है काम कर रहा, लेकिन दूसरी तरफ से कंपनी का जो एक ही कर्मचारी है वो अपना पैरेलल में खुद का व्यापार शुरू कर लिया। यानी कंपनी के दो कर्मचारी बन गए थे, दोनों में क्या हो गया था, एक प्रकार से बंटवारा हो गया था, दो, दो गुट बन गए थे। यदि मुक्त मुक्त सौदागरों की बात की जाए तो उनका लक्ष्य अपने व्यापार का प्रसार व्यापार का प्रसार कंपनी के व्यापार की कीमत पर करना था। यानी जो मुक्त सौदागर हैं, मुक्त सौदागर का मतलब होता कि जो कंपनी का कर्मचारी है लेकिन उसने अपना व्यापार भी स्टार्ट कर दिया गया, तो कंपनी का जो मुक्त सौदागर होते थे वह कंपनी के साथ साथ अपना व्यापार बढ़ाना चाहते थे। यद्यपि उनको इसके लिए सहन किया गया क्योंकि कंपनी के कर्मचारियों के लिए वह काफ़ी उपयोगी होते थे। यानी जो मुक्त व्यापार के यानी जो मुक्त सौदागर होते थे वह कंपनी के लिए काफ़ी कारगर थे, इसलिए उनको सहन किया जा रहा था। इससे कंपनी के कर्मचारी अपनी संचित धन और बेईमानी की छूट मिल गई। यानी कंपनी के जो अधिकारी थे, जिस तरह थोड़े बहुत कर्मचारी बेईमानी कर रहे थे, अन्य कर्मचारियों को भी क्या मिला, इस प्रकार का छूट मिल गया। धन को मुक्त सौदागरों के माध्यम से इंग्लैंड भेजने में सुविधा भी होती है। यानी जो मुक्त सौदागर थे उनको क्या कंपनी के जो कर्मचारी थे अपना पैसा भेज सकते हैं। कंपनी के निदेशक एवं लॉर्ड कॉर्नवालिस जैसे विकासशील गवर्नर ने कंपनी के कर्मचारियों पर व्यक्तिगत व्यापार छोड़ने के लिए दबाव डाला। यानी जो कंपनी के जो कर्मचारी थे जो अपना खुद का व्यापार चलाए थे उस पर कह सकते हैं कि जो ला, ला, कह सकते हैं कि जो कम कह सकते हैं कि जो वहाँ का जो अंग्रेजों के जो गवर्नर था लॉर्ड कॉर्नवालिस, उन्होंने बोला कि जो कंपनी के व्यापारी अपना खुद का व्यापार चल रहे हैं इसको छोड़ दें। इस कारण से मुक्त व्यापार को कंपनी के कर्मचारियों से अधिक पूंजी प्राप्त हुई, वे इससे कार्य करते रहे और कंपनी के कर्मचारियों को एजेंट कहा गया, यानी कंपनी के कर्मचारी एजेंट हो गए। इसी के साथ ही उन कर्मचारियों के संगठन का विकास हुआ और उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में प्रबंधक एजेंसी यानी मैनेजिंग मैनेजिंग एजेंसी के नाम से उनका बोला जाने लगा। इसी मध्य मध्य ईस्ट इंडिया कंपनी के विशेषाधिकार का आधिपत्य की आलोचना की गई, यानी कंपनी को जो एकाधिकार मिला था इसकी आलोचना ब्रिटेन में होने लग गई। मुक्त व्यापार का सिद्धांत जिसको एडम स्मिथ ने प्रचलित किया था वह एकाधिकारवाद के विरोधी थे। भारतीय व्यापार से ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा अलग किए गए पूंजीपतियों ने स्वाभाविक रूप से मुक्त व्यापार के अभियान का समर्थन किया। इंग्लैंड में पूंजी संचय निवेश पर लगे प्रतिबंध को स्वतंत्र चाहते थे। इससे भी अधिक औद्योगिक क्रांति ने जारी होनी। अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में औद्योगिक पूंजीवादियों के हित और भी महत्वपूर्ण हो गए। इंग्लैंड की संसद ने एक ऐसी शक्तिशाली लॉबी थी जो कंपनी के अधिकार को समाप्त करने में दबाव डाले। यानी कह सकते हैं कि इंग्लैंड की संसद ने जो ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में एकाधिकार देने का काम किया था, अब उस ब्रिटेन की संसद पर बहुत ज़्यादा दबाव आ गया और यानी ईस्ट इंडिया कंपनी को एकाधिकार समाप्त करने के लिए ब्रिटेन की संसद पर दबाव बना। इन परिस्थितियों में अठारह में चार्टर को पारित किया गया और भारतीय व्यापार में एकाधिकार, यानी कह सकते हैं 1813 में, कब भैया? 1813 में ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। क्या किया गया? 1813 के चार्टर में ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, समाप्त हो गया। और 1833 के दूसरे चार्टर में चीन के साथ व्यापार में कंपनी के विशेषाधिकार के भी आधिपत्य को, यानी 1833 में जब चार्टर आया तो चीन के साथ जो कंपनी का व्यापार था उसको भी एकाधिकार को क्या कर दिया, समाप्त कर दिया गया। ठीक है, यानी यहाँ पर तेरह में चीन के साथ जो व्यापार होता था उसको भी एकाधिकार को समाप्त हो गया। इस प्रकार कंपनी द्वारा 20 वर्षों से अधिक से अधिक बाद ईस्ट इंडिया कंपनी को प्रदान किए गए एकाधिकार वापस ले लिए गए। यानी कह सकते हैं कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी को एकाधिकार दिया गया था उस अधिकार को क्या ले गया था, वापस ले लिया गया था। और बाद में कहा कि ब्रिटेन में जितने भी लोग थे सभी आकर के वह भारत में व्यापार कर सकते थे, इसी को मुक्त व्यापार बोला जाता। पहले कंपनी ही व्यापार करती थी, बाद में कंपनी जो व्यापार करती थी एकाधिकार को खत्म कर दिया गया। ब्रिटेन से कोई भी जाकर के भारत में और भारत के आसपास इलाकों चीन में व्यापार कर सकता था। पहले कंपनी को राइट मिला होता, फिर अब वही व्यापार करते थे, अब दूसरों को व्यापार मिले, इसी को बोलते हैं मुक्त व्यापार। एकाधिकार का मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी का सिंगल राइट था, बाद में सिंगल राइट को खत्म करके भैया सबको कॉमन राइट बन गया, कोई भी जा करके भारत में व्यापार कर सकता था आसपास के इलाकों में ब्रिटेन से, इसी को बोलते हैं। ठीक है, अगला जो आपका रहेगा, इस ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, मैं आपको बताऊं। देखिए कौन सा क्वेश्चन रहेगा, यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं जो इंपॉर्टेंट रहेगा।
देखिए यहाँ पर औद्योगिक पूंजीवाद, इसको देखिए, ये क्वेश्चन रहा, ठीक है। सेवन पॉइंट सेवन में आ जाइए। सेवन पॉइंट सेवन क्या रहेगा? औद्योगिक पूंजीवाद का उदय और कंपनी की वाणिज्यिक नीतियां क्या थी, ये भी आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इंग्लैंड में 1750 में कृषि क्षेत्र में राष्ट्रीय आय की लगभग पचास से साठ प्रतिशत पैदावार थी। कह सकते हैं इंग्लैंड में 1970 के दशक तक कृषि, जो कृषि की राष्ट्रीय आय थी वो लगभग 40 से 50 परसेंट योगदान करती थी। यानी जो इंग्लैंड की जीडीपी थी उसमें 40 से 50 परसेंट जो था वह कृषि द्वारा आता था। अट्ठारह सौ इक्यावन में कृषि का लगभग 20 प्रतिशत कम हो गया, यानी जो पचास, चालीस से 50 परसेंट था कृषि का योगदान, यानी कह सकते हैं कि इंग्लैंड की अर्थव्यवस्था में अब वो 20 परसेंट तक क्या हो गया, कम हो गया। अट्ठारह सौ इक्यासी में तक यह राशि 10 परसेंट आ गई, यानी कृषि का जो योगदान था वह इंग्लैंड की जो अर्थव्यवस्था थी, जीडीपी थी, उसमें धीरे धीरे कम हो रहा था, या अट्ठारह सौ इक्यासी तक 10 परसेंट हो गया। इंग्लैंड की राष्ट्रीय आय में विदेशी व्यापार का योगदान 1970 में 14 परसेंट था, यानी कह सकते हैं इंग्लैंड की जो जीडीपी थी उसमें जो विदेशी व्यापार था वह 1790 में 14 परसेंट था, ठीक है, लेकिन 1980 में यह 36 परसेंट बढ़ गया। यानी क्या था कि विदेशी जो व्यापार था इंग्लैंड की अर्थव्यवस्था में कितना बढ़ गया भैया, 36 परसेंट। कब तक बढ़ गया, 1880 तक, ठीक है, अट्ठारह सौ अस्सी छत्तीस हो गया। यह इंग्लैंड में औद्योगिकरण का तेजी के गति का सूचक था, यानी इंग्लैंड में तेजी से गति हो रही थी, तेजी से उद्योग धंधे बढ़ रहे थे, इसके क्या हम सूचक मान सकते हैं। इसने इंग्लैंड को 18वीं सदी के उत्तरार्ध में और 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में पूरी तरीके से रूपांतरित किया। यानी जो इंग्लैंड था वह कह सकते हैं 18वीं शताब्दी में और 19वीं शताब्दी में तेजी से औद्योगिक क्रांति की ओर बढ़ रहा था और तेजी से वहाँ पर उद्योग धंधों का फल फूल रहे थे। इसके फलस्वरूप औद्योगिक उत्पादन तथा इस उत्पादन में विदेशी व्यापार ने इंग्लैंड की अर्थव्यवस्था को प्रमुखता प्रदान कर दी। यानी इंग्लैंड की जो एक तो वहाँ पर औद्योगिक क्रांति हो गई और औद्योगिक क्रांति में क्या था, विदेशी जो व्यापार था वो भी इंग्लैंड की अर्थव्यवस्था को काफ़ी गति दे रहा था। यानी भैया विदेश से भी पैसा आ रहा है इंग्लैंड में और इंग्लैंड में व्यापार भी लग गया है, कंपनियाँ भी लग गई, कंपनी से भी लाभ इंग्लैंड पा रहा है और बाहरी पैसे से भी, यानी इंग्लैंड को कह सकते हैं कि रूपांतरित। इसके फलस्वरूप औद्योगिक उत्पादन तथा इस उत्पादन से विदेशी व्यापार ने इंग्लैंड की अर्थव्यवस्था में विशेष विशेषकर अंग्रेजी सूती कपड़ा उद्योग के विकास का स्पष्ट अर्थ था कि इंग्लैंड में भारतीय सूती कपड़ों की मांग का अंत हो जाना। या क्या कि ब्रिटेन में क्या हो गया कि ब्रिटेन में ही सूती कपड़े भैया बनने लग गया, ठीक है। क्या हो गया कि ब्रिटेन में ही सूती कपड़ा बनने लग गया और भारत में जो सूती कपड़ा बनता था उसका धीरे धीरे जो मांग थी वह कम हो गई, उसका अंत हो गया। उसी के साथ साथ इंग्लैंड अब भारत के अन्य देशों में भी सूती कपड़ों के लिए बाजार की तलाश कर रहा था। यानी जो इंग्लैंड था, इंग्लैंड में भैया सूती कपड़ा बन गया, सूती कपड़ा बनने लगा। यानी भारत में सूती कपड़ा जो इंग्लैंड जाता था वो जाएगा नहीं, ब्रिटेन वालों ने सूती कपड़ा बना लिया। अब जो ब्रिटेन था वह भारत में सूती कपड़ों का को ला करके बेचता था। अब ब्रिटेन जो है दूसरे देशों को भी देख रहा था कि कहाँ उसे सूती कपड़ा बेचना है। पहले जो भारत में सूती कपड़े बनते थे, अब वह ब्रिटेन में सूती कपड़े बनने लगे। भारत में जो सूती कपड़े बनते थे वो बंद हो गए और ब्रिटेन में बने सूती कपड़े आकर के भारत में बिकने लगे और ब्रिटेन अब नए सूती कपड़ों के लिए अलग अलग देशों की तलाश करने लग गया। उसी के साथ सूती कपड़े तलाश कर रहा था। औद्योगिक सामान को तैयार करने के लिए अब इंग्लैंड को पहले से अधिक कच्चे माल की आवश्यकता थी। यानी जो इंग्लैंड था अब उसको ज़्यादा से ज़्यादा क्या था, कच्चे माल की बहुत ज़्यादा जरूरत, क्योंकि वहाँ पर क्या हो गया था, औद्योगिकरण में क्या हो गया था, कच्चे माल की बहुत ज़्यादा, यानी ब्रिटेन में यानी इंग्लैंड में जो उद्योग धंधे लग गए थे उनको कच्चे माल की ज़रूरत अब बहुत ज़्यादा हो गई थी, क्योंकि उनको आवश्यकता इसकी ज़्यादा थी। ठीक है, उनको ज़्यादा थी। उदाहरण के लिए औद्योगिक औद्योगिकरण के बाद इंग्लैंड में भारत तथा अन्य देशों से कपास का आयात करने लगा। यानी इंग्लैंड में क्या हुआ कि भारत से और अन्य देशों से ब्रिटेन में बड़ी संख्या में कपास जाने लगा। इस प्रकार अंग्रेजी औद्योगिक क्रांति के पूर्व अर्थात वाणिज्यिक पूंजी के युग में भारत और इंग्लैंड के बीच में आर्थिक रिश्तों में जो आधार था उसकी तुलना में औद्योगिक क्रांति के बाद इन रिश्तों में में स्थिति में संपूर्ण आधार पर भिन्न हो गया। यानी भारत के इंग्लैंड के जिस प्रकार से पहले रिश्ते थे, लेकिन जब ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति हुई पूरी तरह से भारत के और इंग्लैंड के जो रिश्ते थे उनमें भिन्नता देखने मिले। यानी अब भारत पर, भारत में जो कृषि होती थी वह वाणिज्यिक खेती होने लगी भैया, कि भारत में जो खेती होगी यानी भारत में किसान वही उगाएगा जो ब्रिटेन के उद्योग धंधों को जरूरत होगी। इस प्रकार से यानी क्या भा-, भारत में कच्चे माल का उत्पादन अंग्रेज करवाते थे और ब्रिटेन के लेकर इंग्लैंड में लेकर के जाते थे और कंपनियों में क्या करते थे, अपने प्रोडक्ट को बचा बनाते थे और भारत में ला करके वो बेचता था और अन्य देशों में भी क्या करते थे वो लोग व्यापार कर रहे थे। संक्षेप में अगर कहा जाए कि इंग्लैंड के प्रथम औद्योगिक पूंजीवादी देश में रूपांतरित हो जाने से व्यापारिक कंपनी द्वारा अधिकृत भारतीय साम्राज्य की भूमिका में परिवर्तन आया। यानी जो कह सकते हैं कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ पर व्यापार कर रही थी, लेकिन जैसे जैसे ब्रिटेन में, जैसे जैसे इंग्लैंड में ब्रिटेन में कह सकते हैं औद्योगिक क्रांति हुई, तो औद्योगिक क्रांति होने से क्या हुआ कि वहाँ पर उद्योग धंधे बने और वहाँ पर माल का उत्पादन होने लगा। अब धीरे धीरे जो इंग्लैंड की इंग्लैंड की ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में व्यापार करती थी, अब अन्य लोग भी भारत में व्यापार करना चाहते थे। अब ईस्ट इंडिया कंपनी जो पहले ब्रिटेन से भारत में आकर व्यापार करती थी, अन्य लोगों के भी मन में आशा जागी कि वो भी जाकर के भारत में व्यापार, यानी अब धीरे धीरे कहा कि भारतीय साम्राज्य में ईस्ट इंडिया कंपनी की भूमिका में धीरे धीरे परिवर्तन आया। सौदा सौदागारों की कंपनी तथा उनका साम्राज्य इन नई परिस्थितियों में एक नवीन भूमिका अग्रसर, ये कह सकते हैं कि जो सौदागर थे यानी ब्रिटेन के जो अन्य लोग थे वो भी भारत में व्यापार करने के लोग अग्रसर हुए। भारत में इंग्लैंड के निर्यात होने वाले कपड़े का मूल्य भारत में इंग्लैंड से निर्यात होने वाला कपड़ा का मूल्य 1815 में 13 लाख पाउंड था। कितना था भैया? भारत में इंग्लैंड भारत भारत में इंग्लैंड को निर्यात कपड़ा का मूल्य तेरह लाख पाउंड था, लेकिन यह निर्यात कम होकर के मात्र एक लाख पाउंड है। यानी पहले जो भारत में, भारत से इंग्लैंड में कपड़ा जाता था वह लगभग तेरह लाख पाउंड जाता था, परंतु क्या हुआ, ये धीरे धीरे कम होकर के एक लाख पाउंड तक पहुंच गया। ठीक उसी दौरान इंग्लैंड से भारत में आयात होने वाले सूती कपड़ों में पंद्रह परसेंट वृद्धि हुई। यानी भारत में जो आयात होने वाला कपड़ा था वह पंद्रह परसेंट बढ़ गया। यानी अब ब्रिटेन से कपड़े बन करके भारत में आ रहे थे सूती कपड़े, जो पहले भारत बहुत ज़्यादा सूती कपड़े बनाता था, अब ब्रिटेन से सूती कपड़े बन बन करके भारत के बाज़ारों में आकर के बन रहे, बिक रहे थे। इससे पूर्व शताब्दियों में कंपनी की वाणिज्यिक नीतियों की प्रधानता निर्यात के लिए भारत में सूती वस्त्रों के लिए खरीदना चाहती थी। पहले यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी कपड़े खरीद कर लेकर के ब्रिटेन में बेचती थी, अब कंपनी के लोग यानी ब्रिटेन के लोग भारत में आकर के सूती कपड़ा, भैया पहले जो भारत के कपड़े खरीद के ले जाते थे सूती कपड़े, अब लोग यहाँ पर बेचने आ रहे हैं। ऐसा परिवर्तन आ गया। भारत की कह सकते हैं कि वाणिज्यिक व्यापार का रीढ़ की हड्डी तोड़ दी गई। और दूसरा कह सकते हो कि भारत में जो व्यापार था पूरी तरीके से प्रभावित रहा और व्यापारिक गतिविधियां पूरी तरीके से भारत की ठप रही और ब्रिटेन से आकर के भारत में कपड़े बिकने लग गए। और इस प्रकार से कहते हैं जैसे सेरा है, बारूद है, कच्चा माल है, कृषि उत्पाद के लिए नील, या सब कह सकते हैं कि भारत से बड़ी मात्रा में क्या यहाँ से कच्चा माल जाता था और ब्रिटेन में वो बनाया जाता था और भारत में आकर के उस उत्पाद को बेचा जाने लगा। यानी इस प्रकार से कह सकते हैं औद्योगिक पूंजीवाद का उदय और कंपनी की वाणिज्यिक नीतियों का वर्णन की। यानी कह सकते हैं कि ब्रिटेन में पूरी तरीके से वाणिज्यिक प्रकरण हुआ और भारत में अगर देखोगे भारत में उद्योग धंधों का पूरी तरीके से अंग्रेजों ने चरणबद्ध तरीके से एक साजिश करके भारत के जो उद्योग धंधे थे उनका पतन कर दिया ताकि ब्रिटेन में जो बने उत्पाद हैं उनको भारत में लेकर के बेचा जा सके। ठीक है, अगला जो हमारा क्वेश्चन रहेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। अगला जो हमारा क्वेश्चन रहेगा मोस्ट एग्जाम में इसको पूछा भी जाता है। सेवन पॉइंट एट देखिए, अनौद्योगिकरण देश के उद्योगों पर क्या प्रभाव पड़ा। भैया अनौद्योगिकरण का मतलब होता है कि भारत से जो उद्योग धंधे थे वह पूरी तरीके से क्या हो गए, चौपट हो गए, कुछ बचा नहीं भारत में। भारत में जो उद्योग धंधे थे, जो हमारे कुटीर उद्योग थे, जो हस्तकर उद्योग थे, ये पूरी तरीके से पतन की ओर चले गए। देखो औद्योगिकरण का मतलब होता है कि पूरे देश में कंपनी लग गई, उद्योग धंधे बढ़ गए। अनौद्योगिकरण का मतलब होता है कि सब जो उद्योग धंधे थे बिल्कुल पूरी तरीके से खत्म हो गए, इसी को बोलते हैं अनौद्योगिकरण। यानी पूरी तरीके से उद्योग धंधों का पतन हो जाना, उसी को बोलते हैं अनौद्योगिकरण। और औद्योगिकरण का मतलब होता है कि जो उद्योग धंधे हैं, ब्रिटेन में तो उद्योग धंधे बढ़ रहे थे, लेकिन भारत में क्या हुआ, अनौद्योगिकरण हुआ। जो उद्योग धंधे पहले ही भारत में कम थे, थोड़े बहुत जो बचे थे, अंग्रेजों ने उन सारे उद्योग धंधों का कह सकते हो चौपट कर दिया। भारत में उद्योग धंधों का पूरी तरीके से पतन हो गया।
ठीक है, आगे देखिए, इसमें जो क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन क्या आता है, अनौद्योगिकरण पर राष्ट्रीय अर्थशास्त्रियों के विचार क्या थे, वर्णन कीजिए भैया। जो हमारे राष्ट्रीय अर्थशास्त्री थे, भारत में जो अनौद्योगिकरण हुआ इस पर उन्होंने अपने क्या विचार दिए हैं और भारत में अनौद्योगिकरण क्या रहा। देखिए, अनौद्योगिकरण का अर्थ है उत, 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 उद्योगों का सतत पतन। अनौद्योगिकरण का मतलब होता है कि यानी जो कह सकते हैं कि जो उद्योग हैं उनका पतन हो जाना, इसी को बोलते हैं अनौद्योगिकरण। अनौद्योगिकरण की पहचान दो तथ्यों से होती है, राष्ट्रीय आय में उद्योग आय का घटता योगदान, यानी अनौद्योगिकरण हो रहा है इसका मतलब क्या है कि जो आपका व्यापार है, व्यापार का जो राष्ट्रीय आय में योगदान है अगर वह लगातार घट रहा तो इसका मतलब क्या हो रहा कि आपके देश में क्या हो रहा, अनौद्योगिकरण हो रहा है, यानी आपके जो व्यापार धीरे धीरे घट रहे हैं तथा उद्योगों पर आधारित जनसंख्या में कमी होना, यानी जो लोग उद्योग में काम करते हैं अगर उनकी जनसंख्या में कमी आ रही तो इसका मतलब भी आपके देश में अनौद्योगिकरण हुआ। इन दोनों से पता चलता है कि उद्योगों का विनाश की पहचान, यानी इन दोनों चीज़ों से हम जान सकते हैं किसी देश में अनौद्योगिकरण हो रहा है या नहीं हो रहा, उद्योगों का पतन हो रहा है, इन दोनों मापदंडों से हम पहचान सकते हैं। अट्ठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी में भारत में अनौद्योगिकरण, यानी अट्ठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी में भारत में का अनौद्योगिकरण हुआ। इस तथ्य को मानने वाले पहले व्यक्ति थे अर्थशास्त्री आर सी दत्ता। सबसे पहले इस बात को आर सी दत्ता ने माना कि भारत में अनौद्योगिकरण हो रहा है। और पंडित मदन मोहन मालवीय दत्ता ने प्रमाण स्वरूप उत्पादक वस्तुओं, खासकर मैनचेस्टर में तैयार वस्तुओं के निर्यात के आंकड़े प्रस्तुत किए। उदाहरणतया दत्ता ने यह तथ्य सामने रखा कि इंग्लैंड के केप ऑफ गुड होप में स्थित उनके स्थित बंदरगाहों से भारत में सत्रह सौ चौरानवे में, में कितना था, एक सौ छप्पन पाउंड कपड़े भेजे जाते थे। एक सौ कितने थे उन्नीस सौ चौरानवे में पाउंड कितना था, एक सौ छप्पन मूल्य के कपड़े थे। और अट्ठारह सौ तेरह में इनकी संख्या बढ़कर कितनी हो गई, एक लाख, आ, ये क्या हो गई, एक लाख आठ हजार से ज़्यादा हो गई। अट्ठारह सौ तेरह से पहले ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने एकाधिकार व्यापार के जरिए भारतीय औद्योगिक क्षेत्र खासकर कपड़ा उद्योग पर जमकर शोषण किया। यानी अंग्रेजों ने क्या किया, अट्ठारह सौ तेरह तक ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत का जो कपड़ा उद्योग था उसका जमकर शोषण किया। पूरी तरीके से भारत का जो कपड़ा व्यापार था वह पतन की ओर चला गया, जिससे औद्योगिक पतन की प्रक्रिया शुरू हुई। ईस्ट इंडिया कंपनी ने ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाने के लिए भारत से ज़बरदस्ती कम मूल्य पर चीज़ें खरीदी और यूरोप पर अधिक मूल्य पर भेजना। यानी ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वह कम से कम मूल्य पर भारत में वस्तुओं को खरीदती थी, कम से कम पैसे पर चीज़ों को खरीदती थी और ज़्यादा से ज़्यादा मूल्यों पर उसे ले जाकर के कर रहे थे, उसे ब्रिटेन में बेचा जा रहा था या यूरोप में उसे क्या कर रहा है, बेचा जा रहा था। ब्रिटिश एक आगे देखिए, इंग्लैंड में भारतीय कपड़ों के निर्यात जो थे, जो भारत में निर्यात जो था उसके प्रतिबंध पर प्रतिबंध लगने से कपड़ा उद्योग का एक झटका और लगा। बुनकरों और सूत काटने वालों की संख्या में तेजी से घटे। यानी कि इंग्लैंड में जो भारतीय कपड़ों का निर्यात होता था, यानी जो भारत से जो कपड़े जाते थे बन करके ब्रिटेन में बिकने के लिए, जब वह पूरी तरीके से बंद हो गया तो भारत में जो था कि जो बुनकर उद्योग था, जो कपड़ा उद्योग था, सूत काटने वाले जो लोग थे, इनकी संख्या में तेजी से कमी आई, जिसके परिणाम स्वरूप परंपरागत औद्योगिक क्षेत्र का क्या हुआ, पूंजी तरह से पूंजी ठप हो गई और भारत में तकनीकी का विकास नहीं हो सका। एक तरफ भारत में परंपरागत उद्योग नष्ट हो रहे थे और दूसरी तरफ इसी काल में ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति हो गई। इसमें नई तकनीकों का आविष्कार हुआ, जिसके साथ साथ पूंजीवादी उत्पादन के सिद्धांत की तरह नए आयाम, यानी भारत में पूरी तरीके से क्या हो रहा था भैया, अनौद्योगिकरण हो रहा था, भारत के उद्योग धंधे का पतन हो रहा था और ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति हो रही और ब्रिटेन के उद्योग धंधे फल फूल रहे थे और भारत में उद्योग धंधे का पतन हो रहा था। ब्रिटेन उद्योग के पास एक लगातार विकसित तकनीकी का आधार था, इसकी अर्थव्यवस्था भी उद्योग के विकास के लिए अनुकूल थी और सबसे बड़ी बात यह थी कि इसे विदेशी प्रतियोगिता का सामना नहीं करना पड़ा, बल्कि यह कहना उचित होगा कि इसे विदेशी प्रतियोगिता से बचाए रखा गया। कुछ इतिहासकारों का मानना है कि ब्रिटेन मशीनों से बने धागे कपड़े के निर्यात से भारत के घरेलू कपड़ा उद्योग का कोई धागा नहीं लगा, क्योंकि ब्रिटेन ब्रिटिश शासन के अंतर्गत राजनीतिक अस्थिरदायित्व, बेहतर यातायात, बाजार के विकास के कारण कृषि क्षेत्र में व्यक्तिगत आय में वृद्धि हुई। इसके अतिरिक्त यह भी तर्क दिया गया कि मशीन से बने सस्ते धागे के कारण घरेलू हस्तकर्म उद्योग मजबूत हुआ। दूसरी तरफ जो गिरावट आई उसकी भरपाई व्यक्तिगत आय बढ़ाने में हुई, लेकिन इसके इन तथ्यों के लिए कोई ऐतिहासिक प्रमाण नहीं है। इस बात को प्रमाण नहीं किया गया। उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान कपड़ों की मांग में वृद्धि हुई और प्रति व्यक्ति प्रति व्यक्ति वास्तविक आय में कोई बढ़ोतरी नहीं। यानी कह सकते हैं कि पूरी तरीके से भारत के उद्योगों का पतन अंग्रेजों ने किया और ब्रिटेन के जो उद्योग थे वो बड़ी संख्या में भारत में आकर के बिकने लग गए और भारत इंग्लैंड को ज़्यादा से लाभ हुआ और भारत के जो उद्योग धंधे थे वो पूरी तरीके से उनका क्या हो गया, श्रेणीबद्ध तरीके से अंग्रेजों ने भारत के उद्योग धंधों का पतन कर दिया। ये जो आपका चैप्टर नंबर सेवन, सेवन था, जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आपको बता दिए। आपको वीडियो कैसा लगा ये हमें जरूर बताएगा। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।